आखिर कैसे हुआ था बर्राम जी का मृत्यू आज के इस वीडियो में हम इस विशे पर चर्चा करेंगे अगर अभी तक आपने हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीस हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें और पासी पड़े बेल आइक और ये सब बर्राम जी से देखा नहीं गया वह निकलकर चले गए और जाकर वेड़ गए समुद्र तड़ के पास वहाँ पर स्रीकृष्ण और स्रीकृष्ण का सार्थी तारक ने देखा कि बर्राम जी बेटे हुए है ध्यान के मुद्रा में और उनके मूं से विशाल काय क का एक सर पर निगलकर समुद्र की तरफ बढ़ रहा है और समुद्र उसका इस्तूति कर रहा है देखते ही देखते विशाल काय शर्प समुद्र में शमा गया और इसी प्रकार बर्राम जी का अंत हुआ अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें इस वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके बताएं आपको कैसा लगा राधे राधे